आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास के टी एक सौ पच्चीस Bluetooth speaker आया हुआ है repairing के लिए। इस स्पीकर के अंदर प्रॉब्लम क्या है कि जब इसको हम ऑन करते हैं, ये देखिए इसका ये पावर बटन है, मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे ये ऑन तो हो जाता है, बट इसके अंदर आप साउंड देखिए, अजीब सी साउंड आ रही है इसके अंदर। ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी इंसान को मिर्गी वगैरह आती है ना, वैसी प्रॉब्लम इसके साथ में भी होगी है। कुछ भी इसके अंदर समझ नहीं आ रहा क्या ये बज रहा है इसके अंदर, क्या नहीं है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम को किस तरीके से चेक करना है, किस तरीके से रिपेयर करना है, सब कुछ मैं आज की वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे भाई इस प्रॉब्लम को चेक करने के लिए हमें स्पीकर को खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए देखिए यहाँ पे शायद ये स्पीकर पहले भी रिपेयर हो चुका है, तो यहाँ पे खोलने के निशान पड़े हुए हैं। तो सिंपली हमें क्या करना है, अपना पेचकस लेके इसके तीनों पेज को खोल लेना है। तो यहाँ पे मैं फटाफट इसके पेज को खोल लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसके तीनों पेज को खोल लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, इसको बिल्कुल प्यार से ऐसे उठाना है। अब उठाने के बाद देखिए इसके अंदर काफ़ी सारी वायर हमारी जुड़ी हुई है, तो हमें क्या करना है, इनको इस तरीके से पकड़ के आराम से निकाल लेना है, जो कि बिल्कुल आराम से निकल जाएगी। और यहाँ पे ये देखिए इसको भी मैंने निकाल लिया है। तो यहाँ पे क्या है कि ये हमारे स्पीकर का मेन बोर्ड है और इसके अंदर भी आप देख सकते हो हमारे दो पेच लगे हुए हैं। तो चलिए इसको भी हम इस तरीके से खोल लेते हैं। यहाँ पे मैं सब कुछ आपको दिखाऊंगा ताकि सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे इस तरीके से ये हमने दोनों पेज इसके खोल लिए हैं और ये जो सर्किट है कुछ इस तरीके से बाहर आ गया है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ये हमारा के टी एक सौ पच्चीस का सर्किट है। अब अगर आप देख सकते हो फ्रेंड कि यहाँ पे हमारी दो आईसी लगी है, एक बड़ी आईसी लगी है, एक छोटी आईसी लगी है। तो ये जो छोटी वाली आईसी आपको दिखाई दे रही है ये हमारी साउंड आईसी होती है और ये जो बड़ी वाली आईसी है ये हमारी मेन आईसी होती है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जब भी हमारे किसी भी Bluetooth speaker के अंदर इस टाइप की आपको प्रॉब्लम नजर आए तो सबसे पहले हमें अपने बोर्ड को बिल्कुल अच्छे तरीके से देखना है। तो यहाँ पे देखिए मैं जूम करके आपको सारी चीजें दिखाऊंगा। इस तरीके से आपको ना आंखों से सारी चीजें अच्छे से ट्रेस करनी है। कई बार क्या होता है फ्रेंड कि ये जो हमारी आईसी होती है ना, ये जल जाती है और ऊपर से फूल जाती है, जिसकी वजह से ये आईसी हमारी काम नहीं करती और कई बार ऊपर से सही देखने में लगती है लेकिन उसके बावजूद भी वो ठीक से काम नहीं करती। लेकिन आपको बाहर से इस तरीके से मोटा-मोटा देख लेना है। तो यहाँ पे मुझे देखने में तो सब कुछ ओके दिखाई दे रहा है, ना तो कहीं कोई ट्रैक जला हुआ दिखाई दे रहा है, ना आईसी जली हुई दिखाई दे रही है। तो हमें क्या करना है, इसके अंदर अब बैटरी लगानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके अंदर अलग से कोई दूसरी बैटरी लगा के देखेंगे। तो मेरे पास ये एक अलग से बैटरी है, तो यहाँ पे हम टेस्ट करेंगे। अब इसके अंदर ये आपको देख लेना है कि जब भी आप किसी भी सर्किट के अंदर इस टाइप की कनेक्टर वाली बैटरी लगाते हो तो इसकी प्लस माइनस वाली वायर को आपको जरूर देखना है। अब देखना क्या है, जैसे कि इसके अंदर भी कनेक्टर बना है, अभी इसके अंदर भी फंसाने वाला कनेक्टर बना है, लेकिन इसके अंदर क्या होता है ये चीज समझना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि काफी लोग ऐसी गलती करते हैं जिसकी वजह से उनको बाद में प्रॉब्लम आती है। यहाँ पे देखिए ये जो हमारा बैटरी वाला कनेक्टर है तो इसके अंदर ये जो पहली वाली लेग है इस साइड वाली, ये हमारी माइनस की है और इस साइड वाली ये हमारी प्लस की है। और ये जो मैंने बैटरी ली है इसके अंदर उल्टा दे रखा है, देखिए प्लस हमारा इस साइड में है, माइनस इस साइड में है। तो अगर हम इसको इस तरीके से लगा देंगे कनेक्टर के अंदर ये फिट तो हो जाएगा, बट इसको प्लस माइनस उल्टी सप्लाई मिल जाएगी और उसी टाइम ये जो हमारा बोर्ड है ये जल के खराब हो जाएगा। तो इसको आपको खास करके ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैं अपनी दूसरी बैटरी ले लेता हूँ। तो ये देखिए ये बैटरी भी सेम ऐसी है देखने में, इसके अंदर वायर भी सेम ही है, कनेक्टर का साइज भी सेम है, लेकिन फर्क क्या है यहाँ पे आप देख लो। ये चीज समझना बहुत ही जरूरी है। देखिए इस बैटरी के अंदर क्या है कि प्लस हमारा इस साइड में है, माइनस इस साइड में है। इस बैटरी के अंदर देखिए माइनस हमारा इस साइड में है और प्लस हमारा इस साइड में है। तो ये चीज आपको देख लेनी है, देखने में सेम ही लगेगा लेकिन वायर हमारी उल्टी सीधी दे रखी होती है, तो ये चीज आपको देख लेनी है। तो यहाँ पे इस स्पीकर के अंदर ये वाली बैटरी लगेगी, तो यहाँ पे हम इस बैटरी को लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम इसको लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए प्लस को प्लस वाली सप्लाई मिल गई, माइनस को माइनस मिल गई। वहीं अगर हम इस बैटरी को लगा देते तो यहाँ पे अपना खेल खत्म हो जाता, क्योंकि देखिए इसके अंदर हमारा प्लस माइनस उल्टा हो रहा था। तो ये चीजें आपको देख लेनी है। तो यहाँ पे ये हमने लगा लिया। अब यहाँ पे ये जो हमारा स्पीकर है, इसके स्पीकर वाली वायर को हम लगाएंगे। तो ये जो स्पीकर और बैटरी की वायर को मैंने लगा दिया है। अब इसके अंदर देखिए मेमोरी हमारी पहले से लगी हुई है, तो इस मेमोरी को मैं निकाल लेता हूँ, क्योंकि इसके अंदर फिल्मी गाने भरे होंगे तो मेरे चैनल पे कॉपीराइट आ सकता है, तो इसको मैं निकाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको निकाल दिया है। अब चलिए इसको हम ऑन करते हैं। तो ऑन करने के लिए देखिए यहाँ पे पावर का सिंबल बना हुआ है, तो इसको हम सबसे पहले ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए ऑन हो गया। अब इसके अंदर आवाज़ सुन सकते हो, बिल्कुल साफ साफ आवाज़ आ रही है। और मोड बटन से हम एफ एम मोड पे करेंगे तो यहाँ पे आवाज़ आपको साफ साफ सुनाई देगी। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल साफ साफ आवाज़ सुनाई दे रही है, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है, फर्स्ट क्लास काम कर रहा है। और यहाँ पे मैं मोड बटन को दोबारा दबाऊंगा तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से क्या कंफर्म हुआ कि इसके अंदर ये जो हमारी बैटरी डली हुई है ना स्पीकर के अंदर, उस बैटरी के अंदर प्रॉब्लम है जिसकी वजह से यहाँ पे साउंड नहीं आ रही है। तो इस तरीके से ये चीज़ हमने बाहर के बाहर चेक कर ली। अब इसके अंदर सिर्फ हमें बैटरी को रिप्लेस करना है। अगर आपको बैटरी को रिप्लेस करना सीखना है तो वीडियो को पूरा देखें, अदरवाइज आप वीडियो को छोड़ के जा सकते हो, क्योंकि प्रॉब्लम हमें पता चल गया कि भाई इसके अंदर बैटरी की प्रॉब्लम है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इसको पूरा खोल लेते हैं। तो बैटरी को रिप्लेस करने के लिए हमें सबसे पहले इसके पीछे चार पेज दिए हुए हैं, इसको खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये पहले खुला हुआ है तो इसलिए यहाँ पे पहले से निशान बने हैं, नहीं तो आपको इस तरीके से खोलना पड़ता है। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट यहाँ पे इसके चारों पेज को खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसके सभी पेज को खोल लिया है। अब हमें कुछ भी नहीं करना है, इस तरीके से उठाना है, ये खुल गया है। अब इसको हम रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे देखिए हमें इसे नंगा करना है, क्योंकि ये जो कपड़े इसने पहने रखे हैं इसको हमें उतारना पड़ेगा। तो यहाँ पे चलिए इस स्पीकर को हम नंगा कर देते हैं। इस तरीके से देखिए मैंने इसको नंगा कर दिया, इसको हम रखेंगे साइड में। अब इसके अंदर भी हमारे पेज लगे हुए हैं, तो चलिए हम इसके भी पेज को फटाफट खोल लेते हैं। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इसके सभी पेज को खोल लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको आराम से ऊपर की तरफ उठाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसके अंदर हमारे दो स्पीकर और एक हमारी बैटरी लगी हुई है और हमें इसी बैटरी को रिप्लेस करना है। तो इसको रिप्लेस करना बिल्कुल आसान है। इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमने इसको हटा दिया।
अब इसकी जगह पे आप अपनी कोई भी दूसरी बैटरी लगा सकते हो। जितने ज़्यादा एमएच की बैटरी आप लगाओगे उतना ज़्यादा आपको बैकअप मिलने वाला है। तो यहाँ पे मैं अपनी दूसरी बैटरी ले लेता हूँ। देखिए मेरे पास यहाँ पे दूसरी बैटरी है, तो यहाँ पे हमें इस बैटरी को लगाना है। अब इसके अंदर देखिए कोई भी वायर हमारी नहीं जुड़ी हुई है, तो हमें क्या करना है, इस बैटरी के अंदर जो वायर लगी है इसी बैटरी को इसके अंदर लगाना है। अब इसके अंदर वायर को भी जोड़ते समय काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है। चलिए एक बार मैं आपको दिखा दूँ किस तरीके से वायर जोड़ा जाता है लिथियम आयन बैटरी के अंदर। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसकी पुरानी वायर को निकाल लेंगे। ये मैंने पुरानी वायर को निकाल लिया, इस बैटरी को हम रखेंगे साइड में। अब हमें इस वायर को इसके अंदर लगाना है। तो अधिकतर लोग क्या करते हैं, इस तरीके से अपना आयरन लिया उन्होंने और यहाँ पे सोल्डरिंग वायर ली और इस तरीके से उसके अंदर वायर जोड़ना शुरू कर देते हैं। जैसे कि ये बैटरी है, अब इसके अंदर हमें वायर जोड़नी है, तो वो इस तरीके से यहाँ पे जुटे रहते हैं बेचारे, ऐसे लगाते हैं और इस तरीके से ये वायर ऐसे जुड़ भी गई हल्की सी और इस तरीके से निकालते हैं, फिर निकल जाती है। फिर से वो कोशिश करते हैं ऐसे, ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से कोशिश करी, यहाँ पे वायर जुड़ गई और हल्का सा जोर लगाए फिर निकल गई। तो ये जो प्रॉब्लम है ये किस वजह से आती है, क्यों आप इसके अंदर सोल्डरिंग नहीं कर पाते, वो मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या करना है, जब भी आप किसी भी बैटरी के अंदर वायर जोड़ रहे हो तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट इसके अंदर वायर नहीं जोड़नी। सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई पेचकस या प्लास लेना है। जैसे कि मेरे पास ये पेचकस है, यहाँ पे हमें सबसे पहले स्क्रैच करके निशान बना लेने हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके से आप कर सकते हो, कोई भी चीज़ ले लो आप पैनी सी और उससे इस तरीके से आपको अच्छे से स्क्रैच कर लेना है। जहाँ पे भी आपको सोल्डरिंग करनी है उस एरिया को रगड़ लेना है। तो मैं एक बार यहाँ पे अच्छे से रगड़ लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से रगड़ लिया है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा निशान बन गया है। अब उसके बाद देखिए हमें क्या करना है, जो भी आप सोल्डरिंग आयरन ले रहे हो कम से कम वो 25 वाट का होना जरूरी है। अगर आप 15 वाट का आयरन लोगे तो भी यहाँ पे सोल्डरिंग ठीक से नहीं होगी। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले स्क्रैच करना है। स्क्रैच करने के बाद आपको अच्छी क्वालिटी की कोई भी पेस्ट ले लेनी है, किसी भी कंपनी की ले सकते हो, अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से पेस्ट आपको लगा देनी है, अच्छे से पेस्ट को लगाना है। अब पेस्ट लगाने के बाद एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, मान लीजिए मेरे पास ये सोल्डरिंग आयरन है और ये मेरे पास सोल्ड्रॉन कंपनी का है, आपके पास किसी भी कंपनी का उससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि आपके घर पे लाइट भी फुल होनी चाहिए, लगभग 200 या 220 के आसपास लाइट होनी चाहिए, तभी आपका जो सोल्डरिंग आयरन है वो प्रॉपर गर्म होगा और तभी इसके अंदर सोल्डरिंग हो पाएगी। अगर इनमें से किसी भी चीज़ के अंदर कमी आपने छोड़ दी तो यहाँ पे सोल्डरिंग ठीक से नहीं होगी, ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो यहाँ पे देखिए अब हमें क्या करना है, इसके अंदर सोल्डरिंग करनी है, तो हम डायरेक्ट इसके अंदर नहीं रखेंगे वायर को, हम सबसे पहले वायर को यहाँ पे मेल्ट करेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैं सोल्डर वायर को मेल्ट कर रहा हूँ और आपको हिसाब से वायर को मेल्ट करना है ताकि वो नीचे टपक के ना गिर जाए। तो इतना मैंने कर लिया। अब यहाँ पे देखिए मैं आपको बिल्कुल नज़दीक से दिखाऊंगा, थोड़ा सा मैं फोकस कर लूँ ताकि आप अच्छे से देख पाओ ये सारी चीज़ें। देखिए अब मुझे यहाँ पे सोल्डरिंग करनी है तो मैं क्या करूँगा, बस आयरन को इस तरीके से इसके ऊपर ऐसे टच करूंगा और टच करने के बाद देखिए आयरन को हटा लूंगा। तो यहाँ पे ये जो हमारे सोल्डर वायर है इसके साथ में बिल्कुल अच्छे तरीके से चिपक गई है, आप कितने ही हटा लो इसको, अब ये नहीं हटने वाली है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, जो भी वायर जोड़नी है इस वायर को हमें लेना है और वायर को इसके ऊपर सोल्ड कर देना है, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए ये सारी चीज़ें, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है। ये देखिए, मैं थोड़ा सा फोकस कर लूँ कैमरा को। ये देखिए, यहाँ पे मैंने किया और इसको हम इस तरीके से वायर को यहाँ पे जोड़ देंगे। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इस तरीके से करा और यहाँ पे ये जो हमारी वायर है बिल्कुल अच्छे तरीके से सोल्ड हो गई है, अब ये नहीं निकलेगी। ठीक है, तो इस तरीके से आपको किसी भी लिथियम आयन बैटरी के अंदर सोल्डिंग करनी है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सोल्डिंग करके इसके माइनस सप्लाई जोड़ देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने बैटरी की दोनों वायर को जोड़ दिया है। अब उसके बाद हमें इसके अंदर कुछ भी नहीं करना, सिंपली इन बैटरी को डाल के हमें दोबारा से पैक कर देना है और हमारा स्पीकर यहाँ पे काम करने लगेगा, जो कि मैंने आपको चेक करके दिखाई दिया है। तो इस तरीके से फ्रेंड, अगर आपके भी कभी स्पीकर के अंदर इस टाइप की साउंड की प्रॉब्लम आपको दिखाई दे तो इस तरीके से इन चीज़ों को चेक करके आप कंफर्म कर सकते हो और अपने स्पीकर को अपने घर पे ही रिपेयर कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।